दोस्तो जैपनीज कार मैनुफेक्चरर्स टयोटा ने अपनी एक और नई MPV, रूमियन को लॉंच किया है। ये नई MPV मारूती सुजुकी और टयोटा के पार्टनर्शिप का नतीज़ा है, जो कि मारूती आर्टिका पर बेश्ड है। कम्पनी ने इस कार को South Africa में पेश किया है। मारूती सुजुकी की कारों पर बेश्ड ये टयोटा का तीसरा मोडल है। इससे पहले कम्पनी मारूती सुजुकी के दूसरे मोडलों पर बेश्ड गेलेंज़ा और अर्बन क्रूजर को पेश कर चुकी है। जो कि बैलिनो और विटारा ब्रेज़ा का ही री वैजड वर्जन है। जहां तक इंडियन मार्किट की बात है तो टोयटा जल्द ही यहां मारूती सुजू की सियाज पर बेशड अपनी नई कार बैल्टा पेश करने वाली है। दोस्तर टोयटा रूमियन काफी हद तक देखने में भारत में बेची जाने वाली मारूती अर्टिका जैसी ही है। हलाक इसके फ्रंट ग्रिल में थोड़ा बदलाव किया गया है और सामने की तरफ टोयटा की बैजिंग दी गई है। इसमें अर्टिका जैसे ही हेडलेंप, बंपर डिजाइन, टेल लाइट्स दिये गए है। यहां तक ही इस MPV में अलॉय वील का भी डिजाइन मारूती अर्टिका जैसा ही है। इसके अलावा रूमियन का इंटियर भी मुझूदा अर्टिका कार जैसा ही है। कार में स्टियरिंग वील पर केवल टेयोटा की बैजिंग दी गई है, जो कि इसे थोड़ा सा अलग बनाती है। इस MPV में आटोमेटिक एर कंडिशन, 7 इंच का टच्सक्रीन इन्फोटेन्मन सिस्टम, रिवर्स पार्किंग सेंसर, एंड्रोइड आटो और एपल कारपले कनेक्टिवीटी के साथ एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम, इलेक्ट्रोनिक ब्रेक फोर्स डिस्रिब्यूशन ज और 4-speed torque converter automatic transmission gearbox के साथ आता है। सिरफ और सिरफ टयोटा बेजिंग के अलावा, ये कार काफी हद तक मारूती सुजुकी आर्टिका जैसी ही है। बहतर लुक और पावरफुल फीचर से लेस टयोटा की दोनों कारें, टयोटा बेल्टा और टयोटा रूमियन, भारत की और भी कमपनियों की पोपिलर कारों से मुकावला करेंगी। और क्योंकि ये दोनों कारें मारूती सुजुकी की पोपिलर कारों का री बेज्ड वर्जन है, इसलिए इन्हें लोगों का प्यार मिलने की भी संभावना है। टयोटा बेल्टा को भारत में होंडा सिटी, हुंडाई वर्ना, स्कोडा रैपिड और वॉक्सवेगन वेंटो जैसी कारों से मुकावला होगा, तो वहीं टयोटा रूमियन का मुकावला महिंद्रा मिराजो जैसी MPV कारों से होगा। तो दोस्तों कैसी लगी आपको टयोटा रूमियन? हमें कमेंट करके अपनी रायज ज़रूर ब झाल झाल